वाराणसी, जय काशी विश्वनाथ। 120 किलो सोने से जगमगाया काशी विश्वनाथ। दस दिन में पूरे गर्भगृह की दीवारों पर चढ़ाया सोना, अब पूरा मंदिर स्वर्ण जड़ित होगा। काशी विश्वनाथ की स्वर्णिम आभा। श्री काशी विश्वनाथ मंदिर के लिए एक भक्त ने 120 किलो सोने का गुप्त दान किया। यह भक्त दक्षिण भारत का रहने वाला है। इस सोने से पिछले दस दिन के अंदर गर्भगृह के अंदर स्वर्ण पत्थर लगाए जा चुके हैं। अब बाहर की दीवार पर लगाए जाएँगे, यानी बाबा का पूरा मंदिर स्वर्णिम होगा। रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब काशी विश्वनाथ में पूजा की तो पहली बार गर्भगृह स्वर्ण जड़ित होने की तस्वीरें सामने आई। बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने स्वर्ण मंडित गर्भगृह में पहली बार जलाभिषेक किया। वे खुद भी दीवारों और सीलिंग को देखकर चकित रह गए। जी हाँ, ये सोना किसने दिया, कब दिया, ये सब गुप्त। मंदिर से जुड़े अधिकारी ने बताया कि बाबा को भक्त ने करीब एक महीने पहले गुप्त दान किया। हालाँकि भक्त का नाम क्या है, इसकी जानकारी सामने नहीं आई है। दस दिन पहले गर्भगृह स्वर्ण जड़ित करने का काम शुरू हुआ था। अब गर्भगृह में सोने की परत चढ़ाने का काम हो चुका है। महाशिवरात्रि यानी कल एक मार्च को भक्तों को सोने के पत्थर देखने को मिलेंगे। इसके चलते बाबा विश्वनाथ के मंदिर की आभा और चमक देखने लायक बन रही है। आइए जानते हैं सुरक्षा क्या रहेगी और इसकी व्यवस्था क्या है। मंदिर की आंतरिक सुरक्षा सीआरपीएफ के हवाले है। बाह्य सुरक्षा में यूपी पुलिस और पीएससी के जवान ड्यूटी पर 24 घंटे रहते हैं। इनकी ड्यूटी शिफ्ट में लगती है। जगह जगह सीसीटीवी कैमरे भी लगे हैं। कोई भी भक्त सोने की परत को नुकसान नहीं पहुँचा सकता। भक्तों को गर्भगृह में लगी स्टील की बैरिकेडिंग से बाहर निकाल दिया जाता है। अमूमन सावन और महाशिवरात्रि जैसे बड़े त्योहारों पर भक्तों के हुजूम के कारण उन्हें गर्भगृह में प्रवेश नहीं दिया जाता। झांकी दर्शन और वहीं से जलाभिषेक करने की व्यवस्था दी जाती है। मंदिर की सुरक्षा के लिए सीसीटीवी कैमरों की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है। वर्ष 2012 में भी स्वर्ण जड़ित करने का प्लान बना था। इससे पहले 2012 में भी मंदिर के गर्भगृह को स्वर्ण जड़ित करने का प्लान तैयार किया गया था, लेकिन तब आईआईटी बीएचयू के सिविल इंजीनियरों ने गर्भगृह की दीवारों का परीक्षण किया था। इंजीनियरों का कहना था कि गर्भगृह की दीवारें इतना भार नहीं सहन कर सकती, जिसके बाद ये योजना आगे नहीं बढ़ सकी। वहीं पिछले साल 13 दिसंबर को जब कॉरिडोर का निर्माण पूरा हो गया, तब गर्भगृह की दीवारों को मजबूती मिली। इसके बाद महाशिवरात्रि से पहले पूरे गर्भगृह को स्वर्ण मंडित करने का फैसला लिया गया।
बाबा काशी विश्वनाथ का दरबार गर्भगृह अब स्वर्ण मंडित हो गया है। श्रद्धालुओं को महाशिवरात्रि पर पहली बार ये देखने को मिलेगा। इससे पहले सिर्फ़ शिखर स्वर्ण मंडित थे। श्री काशी विश्वनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार महारानी अहिल्याबाई होलकर ने साल 1780 में कराया था। इसके बाद साल अठारह में महाराजा रणजीत सिंह ने 22 मण शुद्ध सोने से इसके शिखरों का स्वर्ण मंडित करवाया था। उसके बाद जाकर अब इस साल महाशिवरात्रि पर बाबा विश्वनाथ के दरबार को स्वर्ण पत्थर से सजा दिया गया है। महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर मंदिर प्रशासन ने श्रद्धालुओं के लिए एडवाइजरी जारी की है। मंदिर में मोबाइल जैसे उपकरण लाने के लिए भी मनाही की है। श्री काशी विश्वनाथ धाम का लोकार्पण माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 13 दिसंबर 2021 को किया था। धाम के लोकार्पण के बाद यहाँ दर्शन पूजन के लिए आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। जी हाँ बंधुओं तो ये थी जानकारी एक लेख के अनुसार। बाबा भोलेनाथ का दरबार अब चमचमा रहा है, स्वर्ण मंडित है बाबा का ये गर्भगृह और ये मंदिर बड़ा शानदार। महाशिवरात्रि पर भक्तजन कर पाएँगे इन सबके दर्शन। जय काशी विश्वनाथ। दैनिक भास्कर न्यूज़ के इस लेख को स्वर दिया है आपके अपने Puran Mal Pareek जवान भाई ने।